हेलो दोस्तों, मैं doctor Sunil Tanvar, director Jaipur Doorbeen hospital and Naksh rhinoplasty centre. दोस्तों, जैसे हम, हमने पीछे चर्चा की थी मेरे वीडियो ब्लॉग में नेजल ब्लॉकेज, स्नोरिंग और नेजल ब्लीडिंग की, आज हम चर्चा करेंगे एक Rhinoplasty. क्या है Rhinoplasty, किसको Rhinoplasty की ज़रूरत है, कौन सी टाइप की राइनोप्लास्टीज होती हैं। सो Rhinoplasty दोस्तों एक नोज जॉब है जिसमें नोज को जो रिसाइज और रीशेप किया जाता है जब नाक की जो बाहरी बाह्य आकार और जो है आकृति में जब परिवर्तन आता है, सो ये Rhinoplasty होती है। सेकंड जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि कौन सी एज है जिसमें हम Rhinoplasty करा सकते हैं और अपन जो है Rhinoplasty कर सकते हैं। आइडियली जो है वो 16-17 ईयर एज जो होती है उस पर अपने नोज़ का एक फुली डेवलपमेंट हो जाता है जब अपन Rhinoplasty के लिए एक उपयुक्त और एक जो है आइडियल एज होती है। बट समटाइम्स अगर मान लो कोई पीडियाट्रिक एज में अगर जो नाक की जो है आकृति और आकार इस कदर टेढ़ा या इस टाइप में डिफॉर्म्ड है कि उसकी वजह से बहुत एब्सोल्यूट नेजल ब्लॉकेज है, उसकी वजह से बहुत उसकी लाइफ स्टाइल हैम्पर हो रही है, तो अपन जो है 11 या 12 साल पीडियाट्रिक एज में भी Rhinoplasty कर सकते हैं। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि क्या मोटो है Rhinoplasty के, क्या उद्देश्य हैं। सो Rhinoplasty के दो बेसिकली उद्देश्य होते हैं कि एक तो फंक्शनल Rhinoplasty होती है, एक कॉस्मेटिक Rhinoplasty होती है। अगर आपकी जो है नोज की जो बाह्य आकार और जो आकृति है उसके कारण अगर जो है नोज का फंक्शन भी आपका जो है हैम्पर हो रहा है, प्रभावित हो रहा है, तो उसको करेक्शन करने के लिए जो Rhinoplasty की जाती है वो है फंक्शनल Rhinoplasty. बट कुछ पेशेंट्स में अगर मान लो नोज का फंक्शन पे कोई इफेक्ट नहीं आ रहा, ओनली उसका जो है जो शेप और जो साइज में जो है बाह्य परिवर्तन है, तो उसको करेक्शन करने के लिए जो Rhinoplasty की जाती है वो होती है cosmetic rhinoplasty. But in some patients cosmetic और फंक्शनल दोनों मोटो भी होते हैं। सो ये बेसिकली Rhinoplasty का उद्देश्य होता है। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है दोस्तों कि कौन कौन सी डिफॉर्मिटी है जिनमें Rhinoplasty की ज़रूरत होती है। लाइक अगर किसी का नोज यहाँ एक जगह से ऊपर उठा हुआ है तो उसको हम्प नोज बोलते हैं। अगर किसी का नोज के अंदर ऊपर जो है ऊपरी बाहरी सतह पे बिल्कुल एक गड्ढा है, डिप्रेशन है, तो वो एक सैडल नोज होता है। तीसरा जो है अगर किसी का नोज बिल्कुल फ्लैट है, वो चेहरे के हिसाब से नहीं उठा हुआ है, तो उसको भी अपन करेक्ट किया जाता है। या फिर आगे का जो नोज का जो टिप है लाइक बहुत नुकीला है जिसको ओवर प्रोजेक्टेड टिप बोलते हैं, या जैसे नोज का जो टिप है वो नीचे बैठा हुआ है लाइक ड्रूपिंग टिप, तो ये जो है कॉमन नोज की जो डिफॉर्मिटी है जो Rhinoplasty के लिए जो पेशेंट्स जो है हमारे पास आते हैं उसको ठीक किया जाता है।
दूसरा, कौन सी टाइप की Rhinoplasty है? एक होती है ओपन Rhinoplasty, एक होती है क्लोज Rhinoplasty. ओपन Rhinoplasty में क्या होता है कि नोज के जो हम जो सर्जरी करते हैं ओपन कर दें तो बाहर बाह्य यहाँ पे एक कोलुमेला पे एक हल्का सा इंसिजन लगता है जो दस या पंद्रह दिन बाद में यूजुअली पेशेंट को देखने को नहीं मिलता, वो ठीक हो जाता है। लेकिन जो क्लोज Rhinoplasty होती है उसमें टोटली जो इंसिजन है वो अंदर के अंदर ही नोज में होता है। बट ये डिपेंड करता है कि किस डिफॉर्मिटी में कौन से नोज के लिए आइदर ओपन Rhinoplasty की ज़रूरत है या क्लोज Rhinoplasty की ज़रूरत है। जो नए जो बिगनर सर्जन होते हैं उनको यूजुअली ओपन Rhinoplasty की बेस्ट होती है। तो आ, सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है Rhinoplasty कराने से लिए अपने को दोस्तों, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है उपयुक्त सर्जन का चुनाव करना कि जो है आप अपनी जो नोज जो ठीक कराने जा रहे हैं वहाँ पे जो सर्जन है वो उचित रूप से उसको उस चीज़ का अनुभव है कि नहीं, उसको जो इतना अपन जो नोज़ की जो जटिल सर्जरी है उसके लिए उसको इतने पहले सर्जरीज की हुई है कि नहीं, ये सब पता लगाना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और दूसरा एक अपने दिमाग में एक अच्छे से एक चीज़ को जान लेना चाहिए कि Rhinoplasty सर्जरी से हूबहू अपन किसी दूसरे की नाक नहीं बना सकते। लाइक अगर कोई पेशेंट आके कहता है साहब मेरे को ऋतिक रोशन या प्रियंका चोपड़ा जैसा नोज चाहिए, क्योंकि वो जो नोज है वो उनके फेस के लिए उपयुक्त है। अपन Rhinoplasty से आपकी नोज को अपने चेहरे के हिसाब से बेहतर से बेहतर समायोजन कर, समायोजित कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि किसी दूसरे की नोज जैसा अपन। सो ये अपने को अच्छे से दिमाग में अपने को चीज़ जान लेनी चाहिए। और Rhinoplasty कराने से पहले हमेशा खुद को सोचना चाहिए, किसी दूसरे के बहकाव में आके ऐसे नहीं कि मेरे को Rhinoplasty करानी है। तो दोस्तों देखते रहिए, मिलते रहिए और अपन फिर मिलेंगे। अगर मेरे से कुछ क्वेश्चन पूछना है तो आप मेरे जो फेसबुक पेज पे आप जा सकते हैं और मेरे को लिख सकते हैं। Thank you, धन्यवाद।